नमस्कार, आपका स्वागत है Tiwari Academy में और आज हम बात करने वाले हैं हमारी हिंदी व्याकरण की जो एक सीरीज़ चल रही है उसमें चैप्टर फाइव यानी अध्याय पाँच की, जिसमें हम आज समझेंगे संज्ञा को यानी नाउन को। अंग्रेज़ी भाषा में आप जानते होंगे कि नाउन की सबसे सिंपल डेफिनेशन है नेमिंग वर्ड्स। नेमिंग वर्ड्स को ही हम नाउन कहते हैं। बस हिंदी भाषा में भी संज्ञा के लिए आप यही बात को मान लीजिए कि जब भी हम किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव, नाम लेते हैं ना, तो कह लीजिए कि हम संज्ञा की बात कर रहे हैं। संज्ञा देना यानी किसी को नाम देना, ये होता है। तो आज के वीडियो में हम संज्ञा के बारे में समस्त पढ़ने वाले हैं, सब कुछ जो आपने शायद हो सकता है इस बात की संभावना है कि पहले किसी वीडियो में इतना सब कुछ एक ही वीडियो में शायद ना पढ़ा हो। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आज सबसे पहले देखिए स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। अब किन शब्दों पे ध्यान देना है, इसके लिए शब्दों को हाईलाइट कर दिया गया है। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसे जूम कर देता हूं ताकि आपकी सरलता के लिए आपको अच्छे से समझ में आए। सबसे पहला वाक्य जो है वो लिखा हुआ है, महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर में हुआ था। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक जो आपका नाम है वो है महात्मा गांधी और एक है पोरबंदर। आप जानते हैं एक व्यक्ति का नाम है और एक स्थान का नाम है। इसके बाद में दूसरा जो वाक्य है वो लिखा है, वे सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। अब यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि एक जो नाम है वो सत्य हाईलाइट किया हुआ है और एक है अहिंसा। इन वाक्यों को ध्यान से पढ़ने के लिए इसलिए भी कहा गया है कि आप इन शब्दों को जिनको हाईलाइट किया गया है इनमें फ़र्क समझ पाएँ। कौन से व्यक्ति के नाम है, कौन सी भावनाओं के नाम है, कौन सी जाति वाले नाम दिख रहे हैं आपको, कौन से स्थान के नाम आपको दिख रहे हैं। ये सारी चीज़ों को आप थोड़ा सा यहाँ पे सोचें, विचारें। बाकी स्थिति पूरी तरह से क्लियर, स्पष्ट होने वाली ही है। इसके बाद में अगला वाक्य दिया हुआ है, उनके बदन पर लंगोटी और हाथ में एक डंडा रहता था। इसके बाद चौथा वाक्य है, उन्होंने भारत की आज़ादी के लिए कड़ा संघर्ष किया। और पांचवा है, उन्हें महात्मा तथा राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये वाक्य हमने पढ़ लिए। अब ये जो वाक्य हमने पढ़े इसके बारे में लिखा है कि ऊपर लिखित वाक्यों के रंगीन शब्दों पर ध्यान देते हुए अब इन वाक्यों को पढ़ना है। तो रंगीन शब्दों को भी ध्यान में रखना है। थोड़ा सा मैं इसे जूम आउट कर लूँगा। अब देखिए, वाक्य है, महात्मा गांधी एक विशेष व्यक्ति का नाम है। ये बात आप जानते हैं। पोरबंदर और भारत स्थान के नाम हैं। लंगोटी और डंडा ये वस्तुओं के नाम हैं। लेकिन आज़ादी, सत्य, अहिंसा ये गुणों के और इसके अलावा महात्मा और राष्ट्रपिता जो हैं ये उपाधियों के नाम हैं। आप तो जानते हैं गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी गई थी। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? इसके बाद में अब हम आगे बढ़ते हैं और संज्ञा की परिभाषा को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। हम जब भी रोज़मर्रा में किसी से बातचीत करते हैं तो संज्ञा बहुत ही, आप मान लीजिए कि केंद्रीय बिंदु होता है हमारी वार्तालाप का। यदि संज्ञा ही ना हो तो भला हम किस विषय पर बात कर पाएंगे, किसी का नाम कैसे ले पाएंगे? क्या आप किसी ऐसी वस्तु का नाम बता सकते हैं जिसका कोई नाम ही ना हो? जिसका कोई नाम ना हो उसे भी हम अनाम या बेनाम कहकर पुकार देते हैं, है ना? तो कुछ भी ऐसा नहीं है जिसका कोई नाम होना या फिर हमने किसी को नाम देने की कोशिश ना की हो। तो अब परिभाषा की अगर हम बात करें तो संज्ञा की परिभाषा हम किस प्रकार से दे सकते हैं? एक ऐसी परिभाषा जिसमें समस्त संज्ञा का निरूपण हो, सारी संज्ञा हमें अच्छे से स्पष्ट हो जाए। तो लिखा लिखा है, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे महात्मा गांधी, डंडा, पोरबंदर, आज़ादी आदि सभी संज्ञाएं हैं। इसके बाद में अब हम बात करेंगे, जब हमने संज्ञा को समझ लिया, पढ़ लिया है तो परिभाषा को, अब हम उसके प्रकारों पर चर्चा करेंगे। संज्ञा के प्रकार, तो आप याद रखेंगे, बिल्कुल नहीं भूलेंगे कि संज्ञा के मुख्य रूप से तीन भेद माने जाते हैं। तीन भेद हैं, तीन प्रकार हैं। कौन-कौन से हैं? एक है व्यक्तिवाचक संज्ञा, एक है जातिवाचक संज्ञा और एक है भाववाचक संज्ञा। इन तीनों में पूरी की पूरी संज्ञा समाहित है। तो चलिए फिर देर नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक एक करके इन सारे प्रकारों का डीएनए निकालने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले है व्यक्तिवाचक संज्ञा। इसमें क्या लिखा है? इसमें हमें बताया है कि ये जो वाक्य नीचे दिए हैं इन्हें हमें बड़े ध्यान से पढ़ना है। तो कैसे पढ़ेंगे? देखिए स्क्रीन पर पहला वाक्य क्या दिया है मुझे बताइए। सविता पढ़ती है, यही है ना। इसके बाद लिखा है यह लाल किला है। उसके बाद लिखा है नेहरू जी प्रथम प्रधानमंत्री थे। इसमें जो हाईलाइटेड सब शब्द है वो कौन से हैं? सविता, लाल किला, नेहरू जी। आप जानते हैं हम व्यक्तिवाचक संज्ञा पढ़ रहे हैं और ये जो शब्द हाईलाइटेड हैं ये भी व्यक्ति के नाम हैं। कहने का तात्पर्य क्या है, थोड़ा स्पष्ट समझ में आएगा अभी कि तीनों वाक्यों में से सविता और नेहरू जी विशेष व्यक्तियों के नाम हैं और लाल किला विशेष स्थान का नाम है। तो ऐसी संज्ञाएं जो हैं ये व्यक्तिवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। जब हम किसी विशेष व्यक्ति या स्थान की बात कर रहे होते हैं तो उसे उसके नाम से ही संबोधित किया जाता है।
तो बिल्कुल ये जो संज्ञाएं हैं ये व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएंगी। और अगर कोई आपसे पूछे कि ये जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है इसके उदाहरण दीजिए, तो अभी जो वाक्य पढ़े इसी तरह के वाक्य आप कई सारे हैं जो बना करके बोल सकते हैं। लेकिन अगर कोई परिभाषा पूछे तब आप क्या कहेंगे? परिभाषा आप इस प्रकार दीजिएगा जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं कि जो संज्ञा शब्द किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध करवाते हैं वो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी आदि व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं। मुझे उम्मीद है आपको परिभाषा बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि वे संज्ञा शब्द जो किसी विशेष व्यक्ति का, वस्तु का या स्थान के नाम का बोध कराते हैं उन्हें ही हम व्यक्तिवाचक संज्ञा की श्रेणी में रखते हैं। इसके बाद में व्यक्तिवाचक संज्ञाओं के कुछ अन्य उदाहरण हैं, इन्हें देखना भी उचित होगा क्योंकि इससे और ज़्यादा स्पष्ट परिभाषा हमारे जहन में होने वाली है। जैसे देखिए, व्यक्तियों के नाम की अगर बात करें तो राम है ना, जैसे कि राम अयोध्या के राजा हैं, तो जो राम है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी इस वाक्य में। फिर लिखा है रावण, है ना, रावण ने सीता का हरण किया, तो रावण रावण क्या है? एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। सीता क्या है? एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कंस, कृष्ण ने कंस का वध किया, तो कंस व्यक्तिवाचक संज्ञा है, कृष्ण व्यक्तिवाचक संज्ञा है। राजीव, है ना, राजीव ने सुमित का डब्बा चुरा लिया, तो राजीव, सुमित ये सब क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है। भगत सिंह, वीर सावरकर, सरदार पटेल, प्रेमचंद, दिनेश, महेश आदि ये सभी क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा के ही उदाहरण हैं। इसके अलावा अगर व्यक्तियों के अलावा बात करें ग्रंथों, पुस्तकों और वस्तुओं के नाम की, तो वो कौन कौन सी हैं? जैसे कि रामायण, महाभारत, श्रीमद् भागवत, गीता, बाइबल, कुरान, कामायनी, राग दरबारी, गुनाहों का देवता, साकेत, ये सब क्या है? ये सब जो नाम हैं ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आते हैं। इसके बाद में कुछ स्थानों के नाम भी आते हैं, जैसे अयोध्या, लंका, मथुरा, दिल्ली, अमेरिका, चीन, जापान, रूस, फ्रांस आदि। ध्यान दीजिएगा, हमने व्यक्तिवाचक संज्ञाओं में व्यक्तियों के नाम को भी ले लिया है, ग्रंथों के, पुस्तकों के, वस्तुओं के नाम को भी ले लिया है, स्थानों के नाम को भी ले लिया है और नदियों और समुद्रों के नाम को भी ले लिया है, जिसमें गंगा, यमुना, सरस्वती, कृष्णा, कावेरी, घाघरा, कोसी नदी, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर आदि सभी के सभी सम्मिलित हैं। अब आप कहेंगे कि जो संज्ञा की परिभाषा थी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम, ऐसा प्रतीत होता है कि सब कुछ व्यक्तिवाचक में ही आ गया, लेकिन ऐसा नहीं है, जातिवाचक संज्ञा भी है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस पर।
निम्नलिखित वाक्यों को थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं। ये वाक्य क्या है? सुनार आभूषण बना रहा है, शेर जंगल का राजा कहलाता है। अब थोड़ा ध्यान दीजिए, पहला वाक्य है सुनार आभूषण बना रहा है। तो ये जो सुनार शब्द है, क्या ये संज्ञा नहीं है? तो क्या इसमें हमने सुनार का नाम ले दिया कि सुनार का नाम क्या है? नहीं लिया, यानी ये व्यक्तिवाचक संज्ञा तो नहीं है। लेकिन सुनार एक ऐसा शब्द है जो पूरी सुनार जाति के लिए उपयोग में लाया जाता है, प्रयोग में लाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ये एक जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है ना। इसके बाद में हमें यह भी पता है कि जब हमने सुनार कहा तो वो कोई भी सुनार हो सकता है, क्योंकि हमने नाम तो स्पष्ट किया ही नहीं। अब दूसरे वाक्य को लीजिए। दूसरा वाक्य क्या है? शेर जंगल का राजा कहलाता है। तो अब आप सोचिए, शेर तो कोई भी हो सकता है, है ना। इसलिए यहाँ पे लिखा है कि उपर्युक्त वाक्यों में सुनार शब्द समस्त सुनार जाति के लिए है, कोई भी सुनार हो सकता है। इसी प्रकार दूसरे वाक्य में कोई भी शेर हो सकता है। ये जो दोनों शब्द हैं ये क्या कर रहे हैं? अपनी संपूर्ण जाति का हमें बोध करा रहे हैं। तो ऐसी संज्ञाएं जातिवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। मुझे उम्मीद है आप इस बात को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि जातिवाचक संज्ञाओं में कौन-कौन सी चीजें आ सकती हैं। अगर आपसे मैं कहूं कि इसकी परिभाषा दीजिए कि जातिवाचक संज्ञा क्या है, तो इसकी परिभाषा कैसे देंगे आप? जो संज्ञा शब्द एक ही प्रकार के व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों, मैं फिर कह रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, जो संज्ञा शब्द एक ही प्रकार के व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों का बोध करवाते हैं या इनके नाम का बोध करवाते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के लिए लड़का, गाय, फूल, गांव आदि, ये सभी जातिवाचक संज्ञा के ही तो उदाहरण हैं, जिनको पढ़ने पर, सुनने पर, लिखने पर जाति का बोध होता है। कुछ अन्य उदाहरण को देखेंगे तो और अधिक स्पष्ट हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा। जितने ज़्यादा उदाहरणों के प्रकार हम देखते हैं, उतना अच्छे से हमारे मन में जो परिभाषा है, हमारे मस्तिष्क में, हमारे जहन में, वो और अधिक स्पष्ट होती चली जाती है, हमें और अच्छे से समझ में आती है। तो उदाहरणों को जरा देखिए यहाँ पे ध्यान से। कोयल, मोर, शेर, बंदर, गाय, घोड़ा, हाथी आदि, ये सभी जो हैं प्राणी जाति का बोध करा रहे हैं। आम, केला, पपीता, गुलाब, कमल, आलू, मटर, ये सब की सब जाति वाचक संज्ञाएं ही हैं। जब आप कहेंगे आम, तो आप क्या समस्त आम जाति के विषय में नहीं बात कर रहे हैं?
पेन, पुस्तक, पेंसिल, मेज, कुर्सी आदि सभी वस्तुएँ। ये भी तो एक जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आएँगी ना। कुर्सी, मुझे कुर्सी पर बैठना अच्छा लगता है। अब कुर्सी कोई भी हो सकती है। वैसे ये अलग बात है कि कुर्सी पर बैठना किसे अच्छा नहीं लगता। तो कुर्सी जो है ये एक जातिवाचक संज्ञा है। जज, सिपाही, डॉक्टर, वकील, मोची, बच्चा, भाई, ये सब क्या है? जातिवाचक संज्ञा ही तो है। ठीक वैसे जैसे सोना, चांदी, लोहा, तांबा, पीतल, ये भी जातिवाचक संज्ञा है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ क्या होती है और जातिवाचक संज्ञाएँ क्या हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं भाववाचक संज्ञा की। ये भाववाचक संज्ञा क्या होती है? नाम से स्पष्ट कुछ कुछ तो हो गया है, जरा इन वाक्यों को भी ध्यान से पढ़ लेते हैं। भावना की वाणी बहुत कठोर है, गन्नों में मिठास है। अब जरा पहले वाक्य पर आइए। पहले वाक्य में आपने क्या पढ़ा कि भावना की वाणी बहुत कठोर है। हम भाववाचक संज्ञा पढ़ रहे हैं और नाम दिया है भावना, तो ये इसका मतलब नहीं है कि जो भावना है वो भाववाचक संज्ञा हो गई। भावना दूसरी, जो भावनाएँ हैं उनकी बात हो रही है, ठीक है। तो भावना की वाणी बहुत कठोर है, ये कठोर शब्द जो आया है पहले वाक्य में, ठीक है ना, इस शब्द को ध्यान से देखिए जरा। फिर दूसरे वाक्य में मिठास शब्द आया है। ये जो दोनों शब्द है ना, ये क्या बता रहे हैं? ये जिनकी बात हो रही है उनकी किसी न किसी अच्छाई बुराई या कह लीजिए कि उनके गुण या दोष को प्रकट कर रहे हैं, है ना। तो ये क्या है? ये भावनाएँ ही तो हैं। किसी का कठोर होना, मिठास होना किसी की वाणी में, है ना, ये उसके गुण हैं या उसके दोष हैं। तो ध्यान दीजिएगा, ये कठोर और मिठास शब्द जो हैं ये दोनों ना ही व्यक्तिवाचक कहलाएँगे ना ही जातिवाचक कहलाएँगे। हम सिर्फ इनका अनुभव कर सकते हैं, इन्हें महसूस कर सकते हैं, है ना। तो इसीलिए ये शब्द जो हैं ये भाववाचक संज्ञा की श्रेणी में आते हैं। मुझे उम्मीद है आप समझ गए हैं। ये ना ही व्यक्तिवाचक है ना ही ये जातिवाचक हैं, इनका अनुभव किया जाता है। कठोरता ये अनुभव करने की चीज़ है, महसूस होती है हमें। मिठास ये अनुभव की बात है, महसूस होती है हमें। तो ये भाववाचक संज्ञा में आती है। परिभाषा क्या देंगे आप? जिन संज्ञा शब्दों से गुण, दोष, धर्म, दशा, व्यापार, चेष्टा या मन के भाव का बोध हो। इसमें शब्द थोड़े ज्यादा हैं तो थोड़ा समझ लीजिए। जिन संज्ञा शब्दों से गुण, गुण कुछ भी हो सकता है, धर्म, दशा का भी बोध होता है कि दशा कैसी है, है ना, निर्बल, दुर्बल, सबल।
व्यापार, व्यापार का बोध हो सकता है, चेष्टा करने का, प्रयास करने की कोशिश हो सकती है, मन के भावनाओं की अभिव्यक्ति होती हो, वो भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। उदाहरण है जैसे मित्रता, बचपन, दया, बुराई आदि, ये सभी। अब इसके भी थोड़े से और उदाहरण देख लेते हैं, स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगा। मानवता, गुरुता, यौवन, शैशव, लड़कपन, ममता, मिठास, सरलता, महंगाई, वीरता, स्वास्थ्य, पढ़ाई, धुलाई, कायरता, सुंदरता, अहंकार, ये सभी भाववाचक संज्ञा हैं। कुछ विशेष बातें हैं, इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। भाववाचक संज्ञा को देखा या छुआ नहीं जा सकता। जब मैं कहता हूं कि अजय ने सुरेश को एक थप्पड़ जड़ दिया, तो आप अजय को भी देख सकते हैं, छू सकते हैं, सुरेश को भी। लेकिन भाववाचक संज्ञा जो है उसे नहीं छुआ जा सकता। थप्पड़ जड़ दिया तो उसे दर्द हुआ होगा, तो जो दर्द है उसको आप छू नहीं सकते। छूने पर दर्द महसूस होता है, वो अलग बात है। इनकी गणना करना असंभव होता है। विशेषताएं क्या होती हैं? विशेषताएं हम क्यों पढ़ते हैं? ताकि हम उसे और स्पष्ट तरीके से अपने दिमाग में तो बिठा ही सकें, साथ ही साथ कभी बताने की ज़रूरत पड़े तो हम उसे अच्छे से बता भी पाएं, व्यक्त भी कर पाएं। पहला वाक्य स्पष्ट है, भाववाचक संज्ञा को देखा या छुआ नहीं जा सकता। दूसरा है, इनकी गणना करना असंभव है। तीसरा है, इन्हें केवल अनुभव किया जा सकता है, ठीक है। और चौथा है, इनकी रचना की जा सकती है। तो ये सब की सब जो है ये गुण कह लीजिए, विशेषता कह लीजिए किसकी, भाववाचक संज्ञा की। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या थी, जातिवाचक संज्ञा क्या थी और भाववाचक, तीनों हमने देख लिया, ठीक, क्या है। अब जरा अगली हेडिंग पे नजर डालिए। लिखा है व्यक्तिवाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। थोड़ा सा पढ़ के आप, आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि अब ये क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा का उपयोग हो रहा है, प्रयोग हो रहा है, लेकिन जातिवाचक संज्ञा के रूप में भला ये कैसे हो सकता है। तो थोड़ा ध्यान दीजिए और समझिए कि जब भी कोई व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी विशेष व्यक्ति का बोध कराने की बजाय अपेक्षा उस व्यक्ति के गुण दोष वाले असंख्य व्यक्तियों का बोध कराती है, तब हम उसे जातिवाचक संज्ञा कहने लगते हैं। ऐसे नहीं, उदाहरण से समझ में आएगा। जैसे विभीषण। विभीषण क्या है? विभीषण एक व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, नाम हो गया ना, विभीषण रावण का भाई है, तो विभीषण क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा ही तो है। लेकिन अब देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में इसका प्रयोग कैसे होगा। विभीषण ने राम की शरण ली, यहाँ पे विभीषण और राम दोनों ही व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गए।
लेकिन जब हम कहते हैं हमारे देश में विभीषणों की कमी नहीं है, तो अब हम उस पर्टिकुलर विभीषण की बात नहीं कर रहे, अब हम यहाँ पर एक विभीषण जैसे लोगों की जाति की बात कर रहे हैं। उन्हें क्या नाम दें, उनकी क्या जाति होती है, इसमें पचड़े में पड़ने से बेहतर है कि हमने एक नाम ले दिया विभीषण। हमारे देश में विभीषणों की कमी नहीं है। तो मुझे उम्मीद है आप समझ गए कि जब भी कोई नाम किसी वाक्य में, नाम जो कि व्यक्तिवाचक है, जाति के रूप में प्रयुक्त हो रहा है, जाति के रूप में उपयोग किया जा रहा है, तब आपको कहना पड़ेगा, मानना पड़ेगा कि वो जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा थी जिसका प्रयोग जातिवाचक संज्ञा के रूप में यहाँ पर किया जा रहा है। दो और उदाहरण देख लेंगे और स्पष्ट हो जाएगी कहानी। देखिए लिखा है हरिश्चंद्र। हरिश्चंद्र सत्यवादी राजा थे, थे ना? अब हरिश्चंद्र यहाँ पे क्या है? एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, लेकिन ये जातिवाचक कब बनेगी? हरिश्चंद्रों की कमी से देश का पतन हो रहा है, यानी हरिश्चंद्र की तरह जो लोग होते हैं उनकी तरफ इशारा किया जा रहा है। सत्यवादी, ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ, धर्मपरायण, ये सब हरिश्चंद्र के गुण थे और हरिश्चंद्रों की कमी से ही क्या हो रहा है, देश का पतन हो रहा है। तो ये जो है एक वाक्य है और यहाँ पर जो हरिश्चंद्रो लिखा है ये जातिवाचक संज्ञा का सूचक हो गया है। वहीं इसके पहले जब एक विशेष व्यक्ति को ये बता रहा था तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा थी, नो डाउट। इसके बाद में जैसे कंस, कंस अत्याचारी था। अब यहाँ पे कंस अत्याचारी था तो कंस एक विशेष व्यक्ति की बात हो गई, लेकिन कंसों ने देश में हाहाकार मचा रखा है, तो ये जो कंस है यहाँ पर जो है जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रकट हो गया है, क्योंकि अब हम एक जाति की बात कर रहे हैं, कंस जैसे लोगों की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें कोई डाउट तो मुझे नहीं लगता आपको बचा होगा। तो अब हम आगे बढ़ जाते हैं। लिखा है जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। अब हम इसका विपरीत भी देख लेते हैं। पहले हमने क्या देखा, व्यक्तिवाचक संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग होते हुए देखा। अब हम बात करेंगे कि किस तरह से एक जातिवाचक संज्ञा व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग में लाई जाती है। देखिए यहाँ क्या लिखा है, जब जातिवाचक संज्ञा जाति विशेष का बोध कराने की बजाय या अपेक्षा किसी व्यक्ति विशेष का बोध कराती है तब वह व्यक्तिवाचक बन जाती है। जरा हम इसका भी उदाहरण देखें, है ना, क्योंकि पहले वाली भी जो स्थिति थी वो उदाहरण से ही तो बहुत स्पष्ट हो गई थी, तो इसका भी उदाहरण देखते हैं। जातिवाचक संज्ञा क्या है, जैसे कि पंडित जी। पंडित जी शब्द हम जब कहते हैं तो हम किसी भी पंडित जी की बात कर सकते हैं, कोई भी पंडित जी की बात कर सकते हैं, किन्हीं भी पंडित जी की बात कर सकते हैं, तो एक जातिवाचक संज्ञा ही तो है। तो एक वाक्य लिखा हमने कि पंडित जी ने हवन कराया, कोई भी पंडित जी हो सकते हैं, तो पंडित जी ने हवन कराया। यहाँ पे पंडित जी शब्द जो है वो जातिवाचक संज्ञा का बोध हमें कराता है, तो ये जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन अब ये व्यक्तिवाचक के रूप में कैसे प्रयोग होगा? पंडित जी भारत के प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री थे।
अब इस वाक्य से स्पष्ट हो गया है कि हम उन पंडित जी की बात कर रहे हैं जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, यानी जवाहरलाल नेहरू। ठीक, तो जवाहरलाल नेहरू जी की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो पंडित जी शब्द है, जो कि एक रूप से अगर हम देखें तो जातिवाचक संज्ञा होनी चाहिए, इस वाक्य में व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग में लाई गई। तो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से स्पष्ट हो गया होगा, है ना। जैसे कि नेताजी, नेताजी ने भाषण दिया, तो यहाँ पे कोई भी नेताजी हो सकते हैं, सारे नेताजी तो भाषण देते हैं। लेकिन अब यहाँ पे आगे वाक्य में क्या लिखा है देखो, नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। यानी यहाँ पर उन नेताजी की बात हो रही है, उन पर्टिकुलर नेताजी की बात हो रही है जिन्होंने ये नारा दिया था। ठीक बात है ना? तो आप समझ गए। महात्मा, हमारे यहाँ कई महात्मा पधारे हैं, तो इससे तो स्पष्ट हो गया कि ये महात्मा जो है एक जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन अगले ही सेंटेंस में महात्मा सत्य और अहिंसा के पुजारी थे, यानी यहाँ पर गांधी जी की, बापू की बात हो रही है। तो आप समझ गए होंगे, स्पष्ट हो गया होगा कि जातिवाचक संज्ञा किस तरह से व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग में लाई जाती है और व्यक्तिवाचक संज्ञा किस तरह से जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग में लाई जाती है। अब आप कहेंगे सर आपने व्यक्तिवाचक का जातिवाचक के रूप में प्रयोग तो बता दिया, जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक के रूप में प्रयोग भी बता दिया, तो क्या भाववाचक संज्ञा का भी किसी अन्य रूप में प्रयोग किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। अब हम देखेंगे भाववाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। भला ये कैसे संभव होगा? आइए एक नज़र डालते हैं इन उदाहरणों पर। लिखा है कि अच्छा, इससे पहले एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, एक लाइन लिखी है कि भाववाचक संज्ञा एक वचन में रहती है, इनका बहुवचन जैसे ही हम कर देते हैं तो ये जातिवाचक संज्ञाएं बन जाती है। अब आप कहेंगे क्या सारी भाववाचक संज्ञाएं? तो थोड़ा सा उदाहरण देख लीजिए। जैसे कि एक भाववाचक संज्ञा है आलस्य। आलस्य को महसूस किया जा सकता है ना। अब हम भाववाचक संज्ञा के रूप में ही इसका प्रयोग करते हैं, कहते हैं आलस्य हमारा शत्रु है। जब हम कहते हैं आलस्य हमारा शत्रु है, तब हम भाववाचक संज्ञा की ही तो बात कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही हम कहते हैं आलस्य से दूर रहना चाहिए, तो हम यहाँ पर एक जाति के रूप में आलस्य शब्द का प्रयोग कर रहे हैं कि हमें उस गुण को नहीं अपनाना है, जिससे कि सुनकर स्पष्ट हो गया कि कौन से गुण की बात हो रही है। ठीक है, जैसे अगले उदाहरण से और स्पष्ट हो जाएगा। सफलता, परिश्रम सफलता की कुंजी है, यानी परिश्रम करेंगे तो सफलता मिल ही जाएगी। तो अब ये तो भाववाचक संज्ञा हुई, तो जातिवाचक के रूप में कैसे प्रयोग करेंगे? इसको बहुवचन के रूप में प्रयोग करेंगे। कैसे? सफलताओं से अहंकार पैदा होता है।
अब हमने यहाँ पर सफलताओं की बात कर दी। तो जब हमने सफलताओं की बात कर दी तो ये सिर्फ भावना तक सीमित नहीं रही। अब आप इसे सफलताओं की श्रेणी में डालकर देखने लगेंगे कि कौन-कौन सी सफलताएं हैं, बहुत सारी हैं जो प्राप्त करी हैं आपने। तो सफलताओं से अहंकार पैदा होता है। तो यहाँ पर ये एक जाति के रूप में प्रयोग में होने लगा। आप बात का अंतर स्पष्ट समझ रहे हैं ना कि पहले ये केवल एक भावना थी, लेकिन अब जो है ये प्रैक्टिकल कुछ काम की बात हो गई है। सफलताएं, सफलताओं से अहंकार पैदा होता है। निसंदेह यहाँ पे जो अहंकार शब्द आया है इस वाक्य में वो भाववाचक संज्ञा है, लेकिन जो सफलताओं है ये अब भाववाचक की जगह जातिवाचक हो गया है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको बड़े अच्छे से समझ में आ रहा होगा। इसके बाद में जैसे यहाँ लिखा है कुशलता, कुशलता जीवन की कसौटी है, सीमा है, ठीक कसौटी तक सीमित रहने देते हैं। तो कुशलता जो है वो क्या है, भाववाचक संज्ञा है, लेकिन लिखा है कुशलताओं से जीवन संवरता है। अब इस वाक्य में वही सफलताओं जैसी वाली स्थिति पैदा हो गई है। कुशलताओं से तात्पर्य क्या है, आप में कुशलताएं होनी चाहिए, तो ये एक प्रैक्टिकल बात हो गई। अब अनुभव तक की सीमित नहीं रही, तो ये जातिवाचक हो गई। अब थोड़ा ध्यान से समझिएगा, भाववाचक संज्ञा जो हमने देखी थी उनके कुछ भेद हैं, प्रकार हैं, थोड़ा ध्यान से इन्हें समझते हैं। एक होती है मूल रूप में भाववाचक संज्ञाएं। मूल रूप समझते हैं ना आप, मूल रूप जैसे कह लीजिए कि, खैर मैं अभी उदाहरण देने से बेहतर है कि मैं आपको आगे बढ़ते हुए ही इसका उदाहरण दूं। मूल रूप से तात्पर्य होता है उसका जड़ रूप, जो उसका मेन है, है ना, कोर। इसके बाद में अगली होती है अन्य शब्दों से बनने वाली भाववाचक संज्ञाएं। चलिए दोनों को समझते हैं। मूल रूप से भाववाचक संज्ञाएं, ऐसी संज्ञाओं की संख्या बहुत कम होती है, जैसे कि दुख, दया, क्रोध, ग्लानि, खेद, ज्ञान, सुख, सत्य, मृत्यु, मरण आदि। अब आप देख रहे हैं ये जितने भी शब्द यहाँ पे लिखे हैं ये मूल शब्द हैं, ठीक है ना। लेकिन अन्य शब्दों से बनने वाली उनमें निर्माण हो जाता है चीज़ों का, है ना। जैसे अब यहाँ पे थोड़ा एक एक करके स्पष्ट हो जाएगा, दूसरे वाले को हम थोड़ा सा क्लासिफाई करके समझेंगे। जैसे लिखा है कि बाल, तो बाल से हो जाएगा क्या, बालपन, है ना। तो बाल जो है वो क्या है, मूल है, मूल भाववाचक संज्ञा है। लेकिन हमने बालपन कह दिया तो ये अब मूल तो नहीं रही, ये हो गई अन्य शब्दों से बनने वाली भाववाचक संज्ञा। लिखा भी तो है कि भाववाचक संज्ञाओं का निम्नलिखित पांच प्रकार के शब्दों में निर्माण होता है: जातिवाचक से, सर्वनामों से, विशेषणों से, क्रियाओं से और अव्ययों से।
यहाँ पर थोड़ा स्पष्ट कर देना चाहता हूँ मैं, ध्यान से सुनिएगा आप, है ना। ये ये वाला जो हिस्सा है बहुत ज़रूरी हो जाएगा वीडियो में। जातिवाचक क्या होता है आप समझ गए, सर्वनाम जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाते हैं। विशेषण क्या होता है, जैसे कि आ, उसने काम किया, उसने बहुत अच्छा काम किया, तो अच्छा काम किया, तो ये जो अच्छा है ये क्या है, विशेषण हो गया, है ना। क्रियाओं से, क्रियाएं क्या होती हैं आप जानते हैं ना, रोना, खाना, पढ़ना, ये सब क्रियाएं हैं। अव्ययों से, अव्यय क्या होते हैं, ध्यान दीजिएगा, मैं आपसे पूछ रहा हूं अव्यय क्या होते हैं। अव्यय उन शब्दों को कहा जाता है बच्चों जो पुरुष के रूप में देख लीजिए आप, लिंग के रूप में देख लीजिए, वचन के रूप में देख लीजिए, काल के रूप में देख लीजिए, कभी नहीं बदलते, हमेशा एक जैसे ही रहते हैं। इनके ऊपर लिंग का, काल का, पुरुष का कोई असर नहीं पड़ता, ये शब्द हमेशा एक जैसे रहते हैं। आगे हम इनके उदाहरणों में इनको और स्पष्ट रूप से देखेंगे। तो अब देखिए, पहले वाली जो सारणी दी है इसमें कुछ जातिवाचक संज्ञा दी है और फिर भाववाचक संज्ञा को उसमें बदलते हुए हमने देखा है। जैसे लड़का, ठीक है, यहाँ क्या लिखा है, लड़का लिखा है, तो भाववाचक संज्ञा क्या हो गई, लड़कपन। लड़कपन एक भाववाचक संज्ञा ही तो है। बच्चा, बच्चा का क्या हो जाएगा, बचपन हो जाएगा, चाइल्डहुड। देखिए ये हम क्यों पढ़ रहे हैं, इतने सारे उदाहरण पढ़ने की क्या जरूरत है, इसलिए आवश्यकता है क्योंकि आप एक विद्यार्थी हैं। जितने उदाहरण पढ़ेंगे उतनी ही सरलता से आप परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे, इसलिए सारे उदाहरणों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बूढ़ा, बूढ़ा लिखा है, उच्चारण पे भी ध्यान दीजिएगा, तो बूढ़ा का हो जाएगा बुढ़ापा। अब ये जो बुढ़ापा है ये भाववाचक संज्ञा तो है, है ना। युवा, आप किसी बूढ़े व्यक्ति को छू सकते हैं, बुढ़ापे को कैसे छुएंगे, वो तो अनुभव की बात हो गई, है ना। युवा, युवा व्यक्ति की बात हो रही है, युवा की बात हो रही है। यौवन, यौवन, यौवन जो है वो क्या है, जवानी, क्या है ये, ये भाववाचक संज्ञा है। मनुष्य जातिवाचक संज्ञा है, मनुष्य जाति की बात हो रही है, लेकिन मनुष्यता जो है ये गुण है, ये क्या है, भाववाचक संज्ञा में आएगा। सेवक, आप जानते हैं सेवक का मतलब है ना, तो सेवक जो है वो क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा है, कोई भी सेवक हो सकता है। लेकिन सेवा, सेवा क्या है, भाववाचक संज्ञा है, है ना। उसी प्रकार से आप देख रहे हैं नेता, नेता एक जातिवाचक संज्ञा होती है, ठीक है ना। नेता ने भाषण दिया तो नेता एक जाति है, लेकिन नेतृत्व, नेतृत्व एक विशेषता है जो नेता के अंदर होनी चाहिए, तो ये क्या है, भाववाचक संज्ञा है। स्त्री, ठीक वैसे ही स्त्रीत्व, माता, मातृत्व, हैवान, हैवानियत, ठग, ठगी। अब आप यहां पे देखिए, ठग, एक व्यक्ति की बात हो गई, जाति की बात हो गई, ठग व्यक्ति, ठग लोग। लेकिन ठगी करना ये क्या है? ये तो भाववाचक संज्ञा में ही होगी ना। वीर, फिर लिखा है वीरता। आप जानते हैं वीर के अंदर वीरता तो होती है, लेकिन वीरता क्या है? एक गुण है, एक विशेषता है। हिंदू एक जाति की बात है, लेकिन हिंदुत्व, हिंदुत्व की भावना कहते हैं ना हम, ये भाववाचक संज्ञा है। आदमी और आदमियत, नेता, नेतृत्व, ये तो खैर हो गया, नमक और नमकीन। वैसे ही यहाँ पे देखिए कुछ अन्य उदाहरण भी है, जैसे बालक, बालक का हो जाएगा बालकपन, शिशु का शैशव, देव का दैवत्व, दानव में दानवता, देव में देवत्व होता है, क्षत्रिय में क्षत्रियत्व होता है, पिता पितृत्व पिता में होता है, भाई भाईचारा, मित्र के साथ मित्रता होती है, बंधु के साथ बंधुत्व की भावना होती है, पंडित जातिवाचक संज्ञा है और पांडित्य के गुण उनमें विद्यमान होते हैं। व्यक्ति व्यक्तित्व व्यक्ति का होता है, होना चाहिए। सती सतीत्व, इंसान इंसानियत, इंसान में तो इंसानियत होनी ही चाहिए, तभी तो इंसान है। मूर्ख में मूर्खता होती है। कुमार के अंदर कौमार्य का गुण होना चाहिए, कवि के अंदर कवित्व होना चाहिए। तो जातिवाचक कौन सी हैं और भाववाचक कौन सी हैं, ये आप समझ गए। मैंने आपसे कहा था कि हम पांच प्रकार देख रहे हैं, तो पहले वाला जो है जिसमें हम जातिवाचक से देखना चाह रहे थे वो हमारा जो है स्पष्ट हो गया। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं विशेषणों से भाववाचक संज्ञाएं बनाना। अब इसमें देखिए, यहाँ पे विशेषण हमें दिया हुआ है और उससे भाववाचक संज्ञा कैसे बनी है ये बताया है। जैसे आलसी, आप जानते हैं आलस्य का गुण होना, ये तो एक विशेषण ही है, है ना। अब इससे भाववाचक संज्ञा जैसे बनी आलस्य, तो ये क्या है? भाववाचक संज्ञा ही तो है। आलस्य की बात कर रहे हैं, आलस्य तो अनुभव करने की चीज़ है। उदार, उदार एक विशेषण है, बहुत ही उदार व्यक्ति हैं हमारे गुरुजी। तो उदार ये क्या हो गया यहाँ पे? एक विशेषण हो गया। व्यक्ति तो है लेकिन कैसे हैं? उदार हैं। लेकिन भावना के रूप में कब बदलेगा? जब ये गुण बन जाएगा। उदार व्यक्तियों में क्या होता है? उदारता का गुण होता है। तो उदारता स्पष्ट है, मुझे उम्मीद है आपको बड़ी सरलता से समझ में आ गया होगा। ठीक वैसे ही जैसे एक काम करते हैं, पेन से अंडरलाइन करते हैं, लिखा है गर्म, तो गर्म एक विशेषण है। आज की चाय बड़ी गर्म थी, तो गर्म थी, है ना। लेकिन अब गर्मी, गर्मी क्या है? उसका गुण है, है ना, कि कोई भी गर्म वस्तु में क्या होती है? गर्म वस्तु में गर्मी होती है, तो गर्मी क्या है? उसका गुण है। ठीक, तो ये भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। ठीक वैसे जैसे मधुर, मधुर का हो जाएगा माधुर्य। मीठा, मीठे में क्या होती है? मिठास होती है।
चतुर व्यक्ति में, एक मिनट, चतुर व्यक्ति में होती है चतुरता, कुशल व्यक्ति में कुशलता होती है। हरा तभी है जब उसमें हरियाली है, नीला तभी है जब उसमें नीलापन है, काला तभी है जब वो कालिया है। <laughs> कालापन कहने का मतलब यहाँ पे कालिया की जगह कालापन भी आएगा। निर्धन निर्धनता, सुंदर सुंदरता, करुण करुणा, नागरिक नागरिकता, ईमानदार ईमानदारी, मुक्त मुक्ति, सफल सफलता, गरीब गरीबी, पीला पीलापन, हिंसक हिंसा, बलवान बल, विस्तृत विस्तार, बड़ा बढ़ाई बड़ाई। तो ये सब क्या है? ये भाववाचक संज्ञाओं में परिवर्तन है विशेषण का, ठीक है ना। विशेषण क्या होते हैं ये तो मैं आपको बता चुका हूं। तो अब देखिए, जैसे यहाँ लिखा है भारतीय, है ना, भारतीय होना गर्व की बात है मेरे लिए, लेकिन भारतीयता ये क्या है? ये एक सम्मान है ना, भारतीयता एक विशेषता हो गई यहाँ पे, तो ये भाववाचक संज्ञा है। चतुर व्यक्ति में चतुराई होती है, जो सरल होता है उसमें सरलता होती है। आज़ाद तभी है जब हमें आज़ादी प्राप्त हो। दुर्जन वही है जिसके अंदर दुर्जनता का गुण विद्यमान है। सभ्य कौन होता है? जो सभ्यता जिसके अंदर होती है। भला वही है जो भलाई करे। कृतज्ञ वही है जो कृतज्ञता का भाव प्रकट करे। क्रूर वही होता है जो क्रूरता से भरा हुआ होता है। खामोश रहना मतलब खामोशी को प्रकट करना होता है। खट्टा खटास भरा होता है। स्वस्थ वही है जिसके पास में अच्छा स्वास्थ्य है। दृढ़ होना का मतलब दृढ़ता का भाव प्रकट करना है। ऊंच का मतलब होता है ऊंचता का गुण प्रकट करना। कटु मतलब कटुता, उचित मतलब औचित्य की बात करना। प्यासा वही है जिसको प्यास लगती है। अच्छा वही है जो अच्छाई करे। कुटिल वही है जो कुटिलता के गुण को प्रदर्शित करे। वाचाल वही है जिसके अंदर वाचालता का गुण कूट कूट के समाया हो। निपुण वही है जो हर काम में अपनी निपुणता को प्रदर्शित करे। सफ़ेद वही है जो सफ़ेदी की चमकार हो, और मैला वही है जो, अब यहाँ पे देखिए मैला लिखा हुआ है और ये है मैल, मैल प्रदर्शित करे जो, ठीक। तो भाववाचक संज्ञाएं कौन सी हैं, कौन से विशेषण थे जिनसे भाववाचक संज्ञाएं बनी, ये आपको स्पष्ट हो गया होगा। अब हम तीसरे भेद पर पहुंच रहे हैं भाववाचक संज्ञा के, सर्वनामों से भाववाचक संज्ञाएं बनाना। सर्वनाम क्या होते हैं आप जानते हैं ना। जैसे मैंने कहा रमेश एक लड़का है, तो रमेश संज्ञा है। लेकिन जब मैं कहता हूं अच्छा कौन सी संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। लेकिन जब मैं कहता हूं कि वह एक लड़का है, तो वह क्या है, वह रमेश यानी संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाया गया शब्द है, जिसे हम सर्वनाम कहते हैं।
तो यहाँ लिखा है अहम, ये सर्वनाम है, भाव है अहंकार। अपना, वो मेरा अपना है। तो जब मैं कहता हूँ कि वह मेरा अपना है, आप मेरे अपने हैं, तो इसमें अपनत्व का गुण विद्यमान है, तो ये भाववाचक संज्ञा में आएगा। सर्व, सर्व मतलब सर्वस्व वाली बात, निज मतलब निजता की बात हो रही है, मम मतलब ममत्व का गुण, आप मतलब आपा, स्व स्वत्व, स्वत्व और पराया मतलब परायापन। अब हमने विशेषण से भी देख लिया भाववाचक संज्ञा बनते हुए, जातिवाचक संज्ञा से भी देख लिया भाववाचक बनते हुए। अब हम क्रियाओं पर आ जाते हैं, क्रियाओं से भाववाचक संज्ञाओं का बनना कैसे? जैसे पढ़ना एक क्रिया है। अच्छा, पढ़ना का मूल शब्द क्या है मुझे बताएंगे आप? पढ़ना का जो मूल शब्द है वो है पढ़। ठीक, अब इस पढ़ना से क्या बना? पढ़ाई बन गया। तो पढ़ाई क्या है? भाववाचक संज्ञा है। ठीक वैसे जैसे रोना क्रिया है और रुलाई भाववाचक संज्ञा है। करना क्रिया होती है, लेकिन करनी, करनी का फल सबको भुगतना पड़ता है बंधु। तो करनी क्या है? भाववाचक संज्ञा है। इसके बाद में लिखा है बोना। बोना मतलब क्या होता है? बुआई की बात हो रही है। चलना मतलब चाल, सीना मतलब सिलाई, बुनना बुनाई का काम है, शर्माना शर्म की बात है, पीटना पिटाई करने वाली बात हो रही है, पालना मतलब पालन, लिखना मतलब लिखावट, हंसना हंसी, मिलना मेल की बात हो रही है। जागना का मतलब होता है जागरण, भीतर जागरण पैदा होना, तभी तो कोई जागा है। चमकना मतलब चमक की बात हो रही है, चमक का गुण है, चमक है गुण के रूप में वहाँ। मुस्कुराना मतलब मुस्कुराहट व्यक्त करना, खोदना मतलब खुदाई, धमकाना मतलब धमकी, उतरना मतलब उतराई, भूलना भूल, चुनना चुनाव, खेलना खेल, झुकना झुकाव, फैलना फैलाव, खोजना मतलब खोज करने की बात हो रही है। तो ये वाली जो सभी संज्ञाएं आप देख रहे हैं भाववाचक है, और इसके अलग ये जो आप देख रहे हैं ये सभी क्रियाएं हैं। तो क्रियाओं से किस तरह से भाववाचक संज्ञाएं बन रही हैं ये आप देख रहे हैं। ठीक, यहाँ पर भी आप और उदाहरण देख सकते हैं, देखना ज़रूरी भी है उदाहरणों को। जैसे कि पूजन, तो पूजन मतलब पूजा की बात हो रही है। बौखलाना मतलब बौखलाहट है। जीतना मतलब जीत गया सामने वाला, जीत की बात हो रही है। मांगना मतलब मांग है। छोड़ना मतलब छूट की बात हो रही है। दौड़ना मतलब दौड़ की बात हो रही है। उड़ना यानी उड़ान के गुण को व्यक्त करना है। थकना मतलब थकान का गुण प्रदर्शित हो रहा है। बैठना मतलब बैठक वाली बात है। गिरना गिरावट की बात हो रही है। बचना मतलब बचाव। जलना मतलब जलन। उलझना मतलब उलझन। मिलाना मतलब मिलावट। बुलाना मतलब बुलावा। लूटना मतलब लूट। कमाना मतलब कमाई करने की बात हो रही है, है ना। कमाई क्या होती है? कमाई, है ना, ये गुण है, विशेषता है। काटना कटाई, घबराना घबराहट, सजाना सजावट, जीतना मतलब जीत की बात, हारना मतलब हार की बात, जीना मतलब जीवन की बात, धोना मतलब धुलाई की बात, सुधरना मतलब सुधार की बात। ठीक, मुझे उम्मीद है आप समझ रहे हैं।
अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आ गए हैं उस पृष्ठ पर जहाँ पर मैंने आपसे कहा था कि हम अव्ययों की बात करेंगे। अव्यय वे शब्द होते हैं, मैंने आपको बताया था, जिनको हम वाक्यों में बदलते नहीं हैं, जैसे निकट। अब वाक्य चाहे भूतकाल का हो, भविष्यकाल का हो या वर्तमान काल का हो, कोई भी लिंग हो, वाक्य के अंतर्गत जो भी विषय है उसका, है ना, पुल्लिंग हो स्त्रीलिंग हो, लेकिन ये शब्द तो नहीं बदलेंगे, निकट निकट ही रहेगा हमेशा, है ना। तो इसकी जो भाववाचक संज्ञा है निकट शब्द की, वो क्या है? निकटता को व्यक्त करना। निकट है मतलब निकटता को की बात हो रही है। मना मतलब मनाही की बात है। वाह करना मतलब वाह वाह ही हो रही है। ऊपर मतलब ऊपरी बात है। पीछे मतलब पीछा। बाहर मतलब बाहरी। ऊंचा मतलब ऊंचाई। ठीक वैसे ही जैसे नित्य का मतलब नित्यता का गुण प्रकट करना, न्यून मतलब न्यूनता को प्रदर्शित करना, पर्याप्त मतलब पर्याप्तता की बात करना, शीघ्र मतलब शीघ्रता को व्यक्त करना, प्रतिकूल मतलब प्रतिकूलता का गुण जहां पर परिलक्षित होता है। धन्य वही है जो धन्यता का गुण प्रदर्शित करता हो, जिसके साथ जिसको आप कह सकते हैं कि इसके पास धन्यता है। धिक मतलब धिक्कार, सदृश मतलब सादृश्य, समीप यानी समीपता की बात हो रही है, नीचे यानी नीचाई की बात है, भीतर मतलब भीतरी की बात हो रही है, अंदर यानी अंदरूनी, निरंतर मतलब निरंतरता का जो गुण है वो प्रकट करे, अल्प यानी अल्पता, कम यानी कमी, केवल मतलब केवल्य, सामने यानी सामना, समान यानी समानता और शाबाश यानी शाबाशी वाली बात है ना। ठीक है, अब हमने जब संज्ञा को इतने अच्छे से समझ लिया है तो क्यों ना हम एक बार उन तथ्यों को स्मरण भी कर लें जो हमने आज के अध्याय में देखा है। सबसे पहला तथ्य जो आपको याद रखना है वो क्या है कि किसी वस्तु, प्राणी, स्थान या भाव के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। बोलिए एक बार मेरे साथ, संज्ञा कहते हैं। ठीक है, आगे है निश्चित वस्तु, स्थान या व्यक्ति के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या हो गई? जहां पे व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम की बात हो रही हो। एक ही जाति की अनेक वस्तुओं के नाम का बोध कराने वाली संज्ञाएं जातिवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। इसके बाद लिखा है, क्या लिखा है? अब टेढ़ी मेढ़ी नहीं, एक सीधी लाइन खींचेंगे। लिखा है किसी व्यक्ति के गुण, दोष, भाव, दशा, अवस्था, स्वभाव आदि का बोध कराने वाली संज्ञाएं भाववाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। ठीक है, देखा कितनी स्ट्रेट लाइन खींचता हूं मैं। फिर आगे लिखा है भाववाचक संज्ञाएं पांच प्रकार के शब्दों से बनती हैं, जातिवाचक संज्ञाओं से, सर्वनामों से, विशेषणों से, अवयवों से और क्रियाओं से। मतलब क्या है इसका कि जो भाववाचक संज्ञाएं हैं वो पांच प्रकार के शब्दों से मिला करके बनेंगी। पांच प्रकार के शब्द आपको हमेशा याद रखने हैं। जातिवाचक संज्ञाओं से, जो आप जानते हैं क्या होती हैं, सर्वनामों से, जो नाम यानी जो शब्द हम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाते हैं उन्हें ही तो सर्वनाम कहते हैं। विशेषण अभी मैंने बताया था क्या होता है। अव्यय भी आपको बता चुका हूँ, वे शब्द जो किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलते, ना ही उन पर समय का असर होता है, ना ही पुरुष का, ना ही लिंग का, ना ही वचन का। ठीक, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये अध्याय पूरी तरह से समझ में आया होगा। और आपसे एक और बात मुझे कहनी थी कि अगर आप जो है इस वीडियो को पूरा देख चुके हैं तो अपनी जो राय है, जो भी अपने विचार हैं, उनको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा, क्योंकि आपके विचार हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। ठीक है, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे, यही मैं चाहता हूँ, हम चाहते हैं। और बाकी आपसे फिर जल्दी मुलाकात होगी अगले वीडियो में, अगली नई जानकारी में, नए अध्याय के साथ। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।